इवेंट के दुरान गायक पर हुआ हमला बाल बाल बच्चे सोनू निगन सेलफी मुंबई के चैंबूर इलाके में हमला किया किया एक म्योजिक इवेंट के दुरान सिंगर पर हमला हुआ इस घटना के वक्त उनके साथ उनका एक दोस भी था सोनू निगन के बॉडिगाड ने उन्हें बचाया और उन्हें चैंबूर के जयन अस्पताल में एडमिट किया गया बता दे कि जिस शक्स ने सोनु निगम पर हमला किया था वो कोई और नहीं बलकि उदव ठाकरे गुट के विधायक का बेटा है विधायक MLA प्रकाश पटेर पेकर ने चैंबूर इलाके में एक इवेंट का आयोज़िन कराया था इस इवेंट में सोनु निगम का लाइफ पफॉर्मेंस था शो के बाद सोनु निगम के स्टेज से उतरते ही लोग उनके साथ सेलफी लेने के लिए दोड़ पड़े वहीं विधायक के बेटे का सोनु निगम से जगड़ा हो गया इस घटना का वीडियो भी सामने आया है जो सोशल मीडिया पर तीजी से वाइरल हो रहा है रिपोर्ट्स के मताबिक दक्का मुक्की में सोनु निगम मंच की सीडियो से गिर गए थे बताया जा रहा है कि सोनु निगम के दो गार्ड जो उन्हें बचाने गए थे वो भी नीचे गिर गए थे गनीमत रही कि सोनु निगम बच गए और उनके साथ टीम का एक व्यक्ति घायल हो गया इस बीच बीती राद सोनु निगम को पास के जोयन अस्पताल में भरती कराया गया डॉक्टर्स ने प्रात्मिक उप्चार के बाद उन्हें छुट्टी दे दी और फिलाल सोनु निगम अभी सुरक्षित है सिंगर ने सुमवार देर राद घटना के बाद पुले स्टेशन पहुँचकर आरूपी के खिलाफ एपाईयार दर्च करवाई इसमें चोट पहुचाने और गलत तरीके से रोकने के शिकायत की गई शिकायत के बाद कहा कि कॉंसर्ट के बाद मैं स्टेज से नीचे आ रहा था कि प्रकाश फटीर पेकर ने मुझे पकड़ लिया और उसने हरी और रब्बानी को धक्का दिया जो मुझे बचाने आई थे लेकिन मैं सीडियों पर गिर पड़ा मैंने शिकायत दर्च की ताकि लोग जबरदस्ती सेल्फी लेने और हाता पाई करने के बारे में ना सोचे पुलिस ने विधायक प्रकाश फटीर पेकर के बेटे के खिलाफ आई पीसी की धारा 341, 323 और 337 के तहट मामला दर्च कर लिया है प्रकाश फटीर पेकर के बेटे ने सोनो निगम से क्यों लड़ाई की इस धक्का मुक्की के पीछे मकसद क्या है चैंबुर पुलिस इस सम्मंध में आगे की जाज कर रही है